दोस्तों ड्रीम 11 के अंदर में फर्स्ट रेंग लाना उतना भी मुस्किन नहीं है काफी जादे आसान है अगर आप हमारे बताएगे ट्री को यूज करते हैं तो कहिन की आप एक नम्मर में आ सकते हैं दोस्तों मोबाल का स्कीन में यहाँ पर आपको देखा रहा हूं जिसमें से एक नम्मर आ सकते हैं मैं आपको जवर्दस ट्रीग बताऊंगा जो आज तक कभी किसी ने नहीं बताया होगा अगर आप इस ट्रीग को यूज करते हैं तो 101 परसें ड्रीम अलों से बहुत सारा पसा कमा सकते हैं तो अभी मेरा में इंकम यूं कहा जाए कि मेरा जो सौर्स दोस्तों आप यहां पर देख सकते हैं कि मैंने लगभग हर मेंच में वीन करता हूँ यहां पर देख सकते हैं कि कि आप मैं किस तरह से जीता हूँ 175 रुपया कभी कभी दोस्तों एक दो में मैं नहीं जीत पाता हूँ क्योंकि मैं जादे टिम को एक्सपेडमेंट करने लगता हूँ इसलिए तो यहां पर 200 रुपय देख सकते हैं यहां पर देख सकते हैं और मैं स्क्रॉल करूं तो आपको दिखाओं कि यहां पर बारास रुपय देख सकते हैं तीन सो रुपय देख सकते हैं और यहां पर 500 रुपय भी देख सकते हैं द पर मैं हूं टोटल प्लेयर्स की बात करें पर 50 कॉंटेस्टर खेले थें कॉंटाच ले संज यहां पर 1200 बेविन किये थे दोस्तों तो मैं आपको बताओं इसमें टीम मेरा किस तरह से बना हुआ है दोस्तों आप यहां पर जैसे देखेंगे तो मैं यहां पर एक टीम का लिए उसके बाद दोस्तों टॉप ओडर के जो इनका बल्यवाज है तिन चार वह में रख लिया हो जो रन बनाएंगे वह यहां पर बनाखेंगे उसके बाद दोस्तों जो टीम बालिंग पहले कि है उनका जो ऑपानर आएंगे बैटिंग करने के लिए दूसतों वही यहां पर लेडी मेरा टीम चल रहा है यहां पर दोस्तों देख सकते हैं कि इंडिया लेजन्ड भर से साउध अफ्रीका लेजन्ड के बीच में मैंच खिला जा रहा है तो मैं क्लिए टीम पर किलिक करता हूं यहां मैं आपको बताता हूं सपोस्ट डैट की इंडिया पहले गिंदव है पी ओजा है उसके अलावे दूस्तों यहां पर जो गिंदवाज है एहम पटेल है उसके बाद दूस्तों यहां पर इंफान पठान है उसके बाद दूस्तों यहां पर आपको इसू पठान देखने को मिल जाएगा तो यह टॉप अडर के जो इनका जो गिंदवाज है मैज को विन करके चल जाएंगे अगर चेस करेंगे तो आप समझ रहा है ना टीम जब बन जाएगी तो मैं आपको समझा दूंगा ठीक है टीम सेलेक्ट हो गई उसके बाद दोस्तों हम बात कर लेते हैं कि यहां पर आपको सेलेक्ट करना है उन टॉप प्लियर्स को छोड़ द आइंगे अब उसको अपने हिसाब से रख लेना है कोई फरक ने परता कि आप किसे अपने टीम में रखे हैं उसके बाद काफी एक चाह गिंदवाज अपनी टीम में रख लेना आप यहां पर कप्तान वह इस कप्तान की बात करें तो उसमें से कप्तान देख सकते हैं कि 25 आप विंदर से भाग है और सचीन मातर 6 परसन है तो आपको सचीन को रख लेना है क्योंकि दोस्तों अगर यह रन बनाके देंगे तो लगभग आधा टीम को पोइंट मिलेगा और आप रेंकिंग वन नहीं लेक पाएंगे अगर यह रन बनाते हैं आपको 6 परसन ही कंटेस् करें कि सचीन तनर लियरेंगे तो अपको लियरवग टीम करते हैं और हम आते हैं कि किस परकाँ से यहां पर टीम बना हुए है दोस्तों यहां पर देख सकते हैं। कि जो टौप अडर बॉलिंग करने के लिए आएंगे वह पर पर तीन चार गरंदवाज बॉलिंग करके यहाँ पर चल जाएंगे उसके बात सारा का सारा बिकेर यहाँ पर साथ दभरी का गिरने वाला है दस का दस, रन भी काफी low score यहाँ पर बनने वाला है, यह अपने दिमाग में रखके चलना, उसके बाद माल लेज़े सबसकी 130 रन बने, तो विरंदर, सैवाक, सेचीन तेनल का और तेसरे नमरे में पठानाते हैं, यह तीन टॉप ओडर के जो हाँ की रन मार कर चेस कर लेंगे असानी से एक दो वर रहते हैं, अगर एक हाट विकेट गिरा भी, तो हमारे में बॉल ही विकेट लेंगे, साथ अफ्रीका के तरफ से, इस परकार से आपका रेंकिंग एक आना 100% फिक्स रहता है, जैसा कि मैंने वन रेंकिंग वाल आपको देखाया भी, दोस्तों आपको अ लेकिन दोस्तों अगर आपके एगेंस टीम का भी प्लेयर्स अगर पोइंट ले लेता है, तो आपको प्रोलों वाली बात है, माले जीए कि आप 11 स्टार लेकर टीम में बना लिए हैं, आप एगार एगार खिलाई लेके हैं टीम में, लेकिंग उसमें से दो प्लेयर्स अग नहीं लिए हैं, वो अगर पोइंट ले लेता है, तो आप सौन सकते हैं कि आपका जो सामने वाली कंटेस्टर हैं, उनको पोइंट मिली गया, अगर आपको पोइंट नहीं मिला तो किसी को नहीं मिलना चाहिए, ठीक है, तो आपका प्लेयर्स अगर अच्छा नहीं खेले, आपको दूख नहीं होना चाहिए, लेकिन किसी और का प्लेयर्स अच्छा नहीं खेले, आपको इस हिसाब से अपने टीम में बना रहा है, आपके टीम में अगर सेचिन तर नुलकर है, वो अगर पोइंट आपको नहीं दिया, तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप जिसे लाने के लिए आपको बिल्कुल एक तरफा टीम बनना होगा, तब या फर्स्ट रिंग ला सकते हैं, डिम लोट में आप जितने भी फर्स्ट रिंग लाने वाले हैं, उनका अगर टीम आप में दिच्चेक करेंगे, तो बिल्कुल आपको एक तरफा मिलेगा, टीम, तो ते नेक्स रुडियो में धन्नावाद,